स्कॉलर है अतुल राजिस्थान से हमारे साथ, स्वागत है अतुल आपका नमस्कार जी आदा अतुल भाई बताईए क्या सेवा सर किया कि हमारे जो फादर है उनके 79 एज है और उनके हार्ट में ब्लोकीज है उसमें कोडियोजिश्क के दिखाया था हमने तो उसमें जो वो करते हैं वो इक को करते हैं उसके अंदर दिखायागा तो वो 79 एज है वो बोल रहा है इंका आर्ट का वो बोल चेंज करवाईगी चीक है वीटा एक तो बहुत अच्छा किया आपने फोन कर ले कि कोई जो एज है ना उसमें कुछ भी कर नहीं सकते आप उलाद हैं बाप के लिए तड़प रहें तो मैं आपकी तड़प समझ सकता हूँ लेकिन एक नस्खा आप उन्हें अगर खुद बना के दे या अपनी पत्नी से या अपनी मम्मी से बनवा के दे बहुती आसान है लीमू का जूस एक ली्टर अदरग का जूस एक लीटर ये दुनिया का मशूर नस्खा है और ये अरबी नस्खा कहलाता है अरबी नस्खा यानि नीवू का जूस एक लीटर अद्रक का जूस एक लीटर लहसन का जूस एक लीटर और जैतून का सिर्का वेनेगर जैतून का सिर्का एक लीटर इन सब को मिला कर रखें और तीन चम्मश शुबा नाश्ते के बाद तीन जी कुछ दिया करें और आप देखेंगे कि ये चार-पांच महीने चलता आई है कम वेश और इसको खतम होते होते आपकी पिता जी की तवियत अच्छा होना मुम्किन है जी नेक्स्ट कॉलर है कसक पाल दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है आपका जी बताइए जी मैं नहा करात बेटा अमर बताए अमर पंद्रह सार देखिए वैसे इस उमर में जिसम में जोश बहुत होता है और कुछ बच्चे बच्चियों को उसकी एहवज में दाने निकलते हैं खुजली होती है और इसका इलाज भी है हला कि जब तक आप इलाज करते हैं जब तक बहुत निशाना चेहरे प्रोश पाऊ जाते हैं तो आप एक काम करें गउन मारिंगा ले गउन मौरिंगा असली ले लेना पानी मिला पानी में मिला कर पी लिया करें आपका चेहरा इतना खिला बहुत लंबे और बहुत सारे फायदे होते हैं आपकी ग्रोध बहुत अच्छी होती है तो आप ही ले लिजे मुझे अमीद है आपको फायदा मुम्किन है अगले कॉलर है हरियाना से हमारे साथ श्यामलाल जी स्वागत है आपका हालो हान जी जी बताइए क्या जानना चाहते है नमस्कार जी नमस्कार अदव जी अदव श्यामलाल जी बताइए क्या सेवा है स्वाल किजी मैं अर्याना चे बोल जी यमननों को स्टिक से हां जी हां जी हां जी कमारे बास एंग विट्टा था 19 एर उल्ड हां जी उन्विशाल का इंग विट्टा था हमारे पास वो फायर होगे था तो मिसीजी की एज एज 45-46 और मेरी 50 गास्वाश हां जी तो प्राइब करें लिए इसके लिए और एगनी पढ़ रहे हैं अच्छा देखिए एक बड़ा अच्छा निस्खा है और दोनों लोग लेना आप भी और आपकी पत्नी भी और वो नस्खा ये है के अस्वा गंधा आप जानते होंगे किसी से पूछ लेना अस्वा गंधा अस्वा गंधा अस्वा गंधा नागोरी कहते हैं वैसे लंबी लंबी डंडी होती हैं और रो मैटेरियल लेना है सो दो सो गिराम खरीद लें असवगंदा और जितना असवगंदा खरीदें इतना ही गौन वारिंगा खरीद लें ये दोनों चीज़ें दो दो सो गिराम लेकर पौडर घर पर बनाना दोनों रो मैटेरिल लेना कोई भी कितना भी कहा है कि पिसावा ले लो गोलियं मिल जाएं है, मैं आपकी कैफियत समझ सकता हूँ, आपके बेयान से में बड़ा असास हो रहा है, तो इसके दोनों को दो-दो-सो गिराम लेका पाउडर बनाएं और ये ऐसे दो चुटकी सुबा, यानि आदा गिराम, या शाम को, एक ही टाइम खाना, आपको भी और आपकी धर्म-पत् ये दो-चार सो गिराम जो मेटेरियल आपने खरीदा, ये खतम होने से पहले आपको उम्मीद हो जाएगी, और बहुत कुछ खबरी आप फोन करके मुझे बताएंगे, तो मुझे बहुत अच्छा लएगा, अकेम साब अगर बात करें हम बालों को लेके, हम देखते हैं कि कि एक खुबसूरती सबसे जाद उसके बालों से ही होती है, वेक्ति चाहता है उसके बहुत सुंदर बाल हो, बहुत घने बाल हो, लेकिन अब खान पीन हम लोग का ऐसा हो चुका है कि हमारे बाल इतनी जढ़ते हैं, गुच्छे के गुच्छे हमारे हाथ में आ जाते हैं, ह कही न कहीं कम होता जाता है, तो क्या हम अपने बालों को बचा सकते हैं, घरेलुन उसके अपना के? भगवान का शुकर है, मेरे बाल तो है, और मेरे बाल इतने हैं, कि लोग यह समझने लगे शुरूर में तो कि मैं विग लगाता हूं, लेकिन औरिजनल बाल हैं, बिलकुर। अपने मकान का खया लगे तो मकान मरमत हो जाता है, तो आप तवज्जे देख ली, और जो कमी है जिसम में उसको पूरा कर दे, थाइराइड अगर है तो उसका टेस्ट करा ले, जिनके बाल गिरने लगे हैं, टाइफाइड है तो उसका टेस्ट करा ले, टाइफाइड में भी बाल गिरते हैं, थाइराइड में भी बाल गिरते हैं, और बाल जिस चीज से बनते हैं, वो चीज की कमी नहीं होनी चाहिए, तो हमारे हर चीज की एक गिजा है, बालों की भी एक गिजा है, आखों की भी एक गिजा है, और हड्डियों की भी, सब की अलग अलग भोजन है, समझे, गिज़ा मतलब भोजन, वो भोजन पूरा कर दीज़े, आपके बाल इतने के समाले नहीं जाएंगे, आज तक लोग मेरे बालों से मेरे दोस्त, मेरे जो कलीग, वो सब गंजे हो गए, उन्होंने अपना ख्याल नहीं रखा, जी, और मैं जाता हूँ जब उन लोगों म तो वो रश करते हैं मेरे बालों को देखके के तेरे बाल क्यों अभी तक हैं, देखिए उपर वाले की किरपा भी होती है, उपर वाले नहीं सब को सेहत्वन भेजा है, अब हमारी जिम्मेदारी के हमारे इतनी सेहत अच्छी देकर भेजा है, और सुन्दर बना के भेजा है तर उनकी आप एप घले बहुत जादा खांसी थी तो मैंने तीन चार एंटीवाला को दिकाया तो कोई दभाई का रेक्ट में और फिर पाद मैं उन्हें इक एक लनता है और आपकी गले में छाले पढ़ गएं तो स्वांसी आपको खांसी आती है आप भी पांच बार गरम पानी पीएं रोजाना और ऐसा गरम जैसे चाय पीते तो बगेर दवा के भी ठीक हो सकते हैं और मैं एक निसका बताता हूँ वो अभी बता रहा था मैं आप देखिए साफ साट जीरा मेथी पुड़ा सा बतला है मैंने साफ साट जीरा मेथी दो दो सो गिराम लें रो मैटेरियल लें और एक आता है नमक कलोंजी का कलोंजी जो किचन में रहती इसका एस्टेक होता है वो बहुत असरदार होता है ये नमक कहते हैं लेकिन नमकीन नहीं होता इसमें देड़ सो ग्राम मिलाकर पौडर बनाएं और आप भी खाएं और आपके बच्चे को भी भी भीज़ दें बनाके और ये खतम होने तक आप दोनों के रोख खतम होना मुमकिन है नुसकी अपना लीजेगा जो अभी हकीम साहब ने आपको बताए हैं दर्श को जब आप लोग इस कारिकरम से जुड़ते हैं तो कॉपी पहले के जरूर बैठियेगा एक बात का ख्याल आप तभी रख पाएंगे जब आपको याद होंगी चीजे जब आप लोग लिख सके हैंगे तो लिख लीजेगे बात बाकी हेलप लाइन नंबर लगतार दिखाया रही हैं आप इन पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं दर्श को कभी भी 24 आर्स हकीम सहाब से बात कर सकते हैं क्योंकि आप लोग जब शिकायत करते हैं तो फिर यह जो कीमती वक्त होता है ना दर्श को कीमती वक्त निकल जाता है फिर आपकी बात नहीं हो पाती है आप सीधा आप लोग हकीम सहाब से बात कर सकते हैं जुड़ सकते हैं कोई भी रोक संबंधी अपना प्रश्म कर सकते हैं कीमती नुस्के आप लोग जान सकते हैं जो घर बैठे बैठे आप लोग बना सकते हैं तो एक चीज यहां पे सुनने को आई थी कि जिनको पहले से ही बिमारियां हैं, वो अपना ख्याल जादा रखें, क्योंकि उनको ये महामारी ये संक्रमण बहुत जल्दी अपना असर दिखा सकती है, उनको पकड़ सकती है, तो उन लोगों के लिए क्या कहेंगे? और दिखिए ये बात सही है आपने सुनी, जिसको जो रोग है, ये डाइबिटिक आदमी को इसका बहुत ज्यादा एफेक्ट होगा, और मेरी तरह जो बड़े लोग हैं उनको ज्यादा होगा, जिसको जो रोग हैं उसका और ज्यादा ख्याल रखें, और जो लंक्स के यानि फेपड़ों के जिनको रोग हैं, वो सबसे ज्यादा खत्रे में हैं, किड्नी के जो रोग हैं, रोगी हैं, उनको भी अपना खयाल लखना चाहिए, और दुखिए, इम्यूनिटी की बात करते हैं, इम्यूनिटी एक ऐसी ताकत है, जो किसी देश के फौज जैसे होती, ऐसे इम्यूनिटी हमारे जिसम के अंदर, हमारी जिसम की हिफाज़त के लिए फाज है, अब यह जो हम बैठे हैं यहां पर, इस टूडियो में, तो किटानों ही किटानों हवा में उड़ रहे हैं, हमारे हातों पर अगर हम वो देखें न, उससे खुज भी इन से, तो ऐसा दक शम्ता, इसको बढ़ा लीजे, इसके लिए बहुत सारी दवाएं हैं, मैं भी अक्सर बताता हूँ, रईसों के लिए, इसलाजीत, आदा गिराम, असली होनी चाहिए, नकली बहुत मिलती है, उससे ज्यादा, उससे इतने रईस नहीं हैं, आम आदमी हैं मेरे जैसे, तो कलोंजी प्राश है, अखरोट प्राश है, ये दवाएं अपलें, जब तक महामारी न जाए, अपनों को और खुद को भी इससे हिफाज़त के दाएरे में लाएं चलिए, इसी के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं, बात कर लेते हैं, डिम्पल राएं हैं, आजम गर से हमारे साथ, स्वागत है आपका अलो हाँ मैं नमस्ते, जी नमस्कार मैं में में की कमर में बहुत दर्द रहता है बच्चा एक दवा जो इतनी मशूर है, वो एक राव मैटेरियल है, उसको कहते हैं, गौनसिया, मैंने ये बात पूरे हिंदुस्तान तक पहुचा दी, मिलती मुश्किल से है, नकली भी मिल जाती है, असली हासिल करें, आदा आदा गिराम अम्मी को खिलाएं, और आप होता है, लेकिन ये दवा, ये एरो मैटेरियल ऐसा है कि आपकी मम्मी की पूरी चोडों की, कमर की, नसों की, हड्डियों की, सारी रिपेर करता है, और ये 100-200 गिराम खतम होने से पहले पहले आपकी मम्मी का ठीक होना मुम्किन है, नेक्स्ट कॉलर है, आकाश दिल्ली से हम पताईए, आदाव, आदाव, बताईए, तो, सर्वाइकल का बगएर दवा के भी इलाज है, दवा भी कभी लेनी पड़ सकती है, और सबसे बड़ा इलाज है, सर्वाइकल का फिजियो थेरपी, फिजियो थेरपी ये, ये आप करते रहे पूरे दिन, वैसे दो चार मिनिट तो जरूर होनी चाहिए, और एक ऐसे, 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 पूरा मौर दिजियो और यहां तक लाइए, यहां तक देखिए, ये सर्वाइकल का बहतरी निलाज है, और वजन उठाने से परहेस करें, बगएर दवा के भी उनका ठीक होना मुमकिन है, और जरूरत परेत्वाब दवा भी ले सकते हैं, लेकिन ये दो दो चार चार मिनिट एक्सरसाइज एक दिन में होना जरूरी है.